Hello everyone, welcome to my channel. आज की जो रेसिपी है वो है बिहार की सबसे फेमस recipe litti chokha की। तो चलिए इसे बनाते हैं।
मैंने यहाँ पे एक कटोरी चने की सत्तू लिया है, एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, दो हरी मिर्च और कटा हुआ धनिया का पत्ता। अब यहाँ पे मैं घिसी हुई अदरक डाल दूँगी। आठ दस कलियाँ यहाँ पे लहसुन को बारीक बारीक मैंने काट लिया है। अब मैं यहाँ पे डालूँगी आधे कटे हुए नींबू का रस, अच्छी तरह से निचोड़ करके इसमें डाल देना है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा अजवाइन दोनों हाथों से क्रश करके डाल दे रही हूँ। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा मंगरेल भी डाल दूँगी। अब यहाँ एक पैन में मैंने एक चम्मच सरसों का तेल, उसमें थोड़ा सा जीरा डाला है। जीरा लाल हो गया तो हम उसे सत्तू में डाल देंगे। अब स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब हम यहाँ पे डालेंगे अचार का मसाला। अचार का मसाला अगर इसमें डालेंगे तो इसका जो टेस्ट है वो दुगना हो जाता है। अब हम चलते हैं आटा गूंदने के लिए। यहाँ मैंने गेहूँ का आटा लिया है, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा मंगरेल। मैं यहाँ पे थोड़ी सी अजवाइन डालूँगी। एक चम्मच सरसों का तेल यहाँ पे मैं डालूँगी। अब इसे अच्छी तरह से मिला करके हमें आटा गूंद लेना है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके अच्छी तरह से आटा को गूंद लूँगी। और आटा हमारा ना तो ज़्यादा नर्म हो और ना ज़्यादा सख्त हो। यहाँ पे मेरा आटा गूंद चुका है, तो हम चलते हैं अब इसकी लोई बनाने के लिए। इस तरह से छोटी छोटी लोई को हम तोड़ेंगे और अच्छी तरह से लोई को गोल गोल करके बनाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे बना रही हूँ। अब इसमें हमें सत्तू को दबा दबा करके भर लेना है। इसी तरह से हमें सारे लोई को बना करके तैयार कर लेंगे। अब चलते हैं इसे पकाने के लिए। मैंने यहाँ पे एक अप्पे पेन का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे मैं एक एक करके लिट्टियों को सबको डाल दूँगी और इसे मीडियम आंच पर पकने दूँगी। हमारा एक तरफ से लिट्टियाँ पक गई हैं तो इसे हम पलट देंगे दूसरी तरफ पकाने के लिए। चलते हैं चटनी की प्रिपरेशन करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने टमाटर और बैगन दोनों को पकने के लिए रख दिया है और मैंने बैगन में यहाँ पे मिर्ची और लहसुन को डाल दिया था कट लगा करके। अब हम एक बाउल में जो हमने पकाया था बैगन और टमाटर, उसे अच्छी तरह से छील लिया है और सबको डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे।
अब ये अच्छी तरह से मैश हो गई है तो मैंने यहाँ पे बारीक कटे हुए प्याज, एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और मैं थोड़ा सा इसमें डालूँगी हरी मिर्च। और हमने मिर्च इसके अंदर भी डाला था बैगन के, तो मैं यहाँ पे एक ही मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते। अब मैं इसमें डालूँगी स्वाद अनुसार नमक और कच्चा सरसों का तेल। यहाँ पे मैंने कच्चा सरसों का इस्तेमाल किया है। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और हमारी जो चटनी है वो रेडी है। अब चलते हैं इसे हम सर्व करने के लिए। तो जो लिट्टियों को हमने बनाया था उसे हम घी में अच्छी तरह से डुबो डुबो करके नहलाएंगे, जिससे कि हमारी लिट्टियाँ जो है वो नरम हो जाएगी और स्वाद भी इसका बहुत अच्छा लगेगा। इसी तरह से हम दूसरी वाली लिट्टियों को भी घी में डुबो देंगे। अगर आप इस तरह से litti chokha बनाएंगे तो आपका जो litti chokha है वो बहुत ही स्वादिष्ट बन कर के तैयार होगा। तो आप इस तरह से बना करके मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि आपको कैसा लगा। अगर मेरी जो आज की रेसिपी है वो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब इसे चलते हैं हम सर्व करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे जो टमाटर और बैंगन की चटनी बनाई थी उसे ले लिया है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा धनिया का चटनी, कटी हुई प्याज और एक हरी मिर्च डाल रही हूँ। ये देखने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है, तो मैं चल रही हूँ इसे खाने के लिए। और आप भी जाइए ये रेसिपी बनाइए और मुझे कमेंट में लिख के बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।